Geography online class में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है जल संसाधन, और जल संसाधन में आज हम लोग देखेंगे Varsha JAL sangrahan. तो चलिए इसको शुरू करते हैं। Varsha JAL sangrahan. चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि Varsha JAL sangrahan क्या है। तो Varsha JAL sangrahan विभिन्न उपयोग के लिए वर्षा जल रोकने और एकत्र करने की विधि है। इसका उपयोग भूजल भंडार को भरने के लिए भी किया जाता है। यह कम मूल्य और पारिस्थितिकी अनुकूल विधि है, जिसके द्वारा पानी की प्रत्येक बूंद संरक्षित करने के लिए वर्षा जल को नलकूपों, गड्ढों और कुओं में एकत्र किया जाता है। सरल शब्दों में हम कह सकते हैं, वर्षा जल को रोकना, जमा करना और बाद में जरूरत के हिसाब से इसका उपयोग करना, इसी को Varsha JAL sangrahan कहा जाता है। यह टॉपिक परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है, इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखें ताकि आपको अधिक से अधिक फायदा हो सके, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे टर्म्स हैं जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर इसको लाइक भी करें। आगे हम देखेंगे जल संग्रहण के विभिन्न तकनीक या उपाय। इसमें पहला है गुल अथवा कुल। पश्चिमी हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में सिंचाई के लिए नदियों की धारा बदलकर वाहिकाओं द्वारा जल को खेतों तक पहुंचाया जाता है। आपको याद रखना है, गुल या कुल यह तकनीक पश्चिमी हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में देखने को मिलता है। अगला तकनीक है छत Varsha JAL sangrahan. राजस्थान के अर्धशुष्क क्षेत्रों और मेघालय के शिलोंग शहर में छत Varsha JAL sangrahan आम तरीका है। छत Varsha JAL sangrahan तकनीक मुख्यतः राजस्थान में देखने को मिलता है और यह काफी पुराना तकनीक है, ठीक है। राजस्थान के अलावे यह मेघालय, तमिलनाडु और कर्नाटक में भी देखने को मिलता है। और यहाँ अर्धशुष्क से अभिप्राय वैसे मौसम से है जहाँ वर्षा कम मात्रा में होती है, ठीक है। और इस क्षेत्र में जल के लिए काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, इसलिए ऐसे क्षेत्रों में यह तकनीक काफ़ी मददगार साबित हो रहा है।
इस चित्र में हम लोग देख सकते हैं, यह है छत वर्षा जल संग्रहण तकनीक। इसमें वर्षा जल को छत में पहले एकत्र किया जाता है और पाइप के मदद से जल को भूमिगत मतलब जमीन के अंदर टैंक में जमा किया जाता है। उसे Tanka भी कहा जाता है, ठीक है, वही टैंक को Tanka भी कहा जाता है। और फिर अपने ज़रूरत के हिसाब से बाद में उस पानी का उपयोग किया जाता है। चलिए इसको डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले इसका बनावट और आकार को समझते हैं कि इसके लिए घरों का डिज़ाइन कैसे होना चाहिए। तो यह कमरे के आकार का जितना बड़ा होता है, ये जो Tanka होता है ये कमरे के उतना होता है, मतलब एक रूम के जैसे होता है। घरों का छत ढलवा होता है और छत से एक पाइप टैंक या Tanka से जुड़ा होता है। और फलोदी में एक घर में एक Tanka मिला है, तो उस Tanka का जो गहराई है वो सिक्स पॉइंट वन मीटर, उसका लंबाई है फोर पॉइंट टू सेवन मीटर और उसका चौड़ाई है टू पॉइंट फोर फोर मीटर। हम इसके बनावट को देख लिए हैं, अब देखेंगे यह काम कैसे करता है। जब वर्षा के समय घरों के छत में वर्षा जल जमा होता है तो यह जल पाइप के सहारे Tanka तक पहुंचाया जाता है, जहां बाद में उसे अपने ज़रूरत के हिसाब से उस जल का उपयोग किया जा सकता है। इसमें इतना जल संग्रहित किया जा, जा सकता है कि अगली वर्षा ऋतु तक उस जल का उपयोग किया जा सक-, सकता है। उस क्षेत्र में वर्षा जल को पालर पानी कहा जाता है, ठीक है, वर्षा जल को ही पालर पानी कहा जाता है। और ये, आ, ये पालर पानी ये एग्जाम में बहुत पूछता है, इसको याद रखना है। लेकिन वर्तमान में इंदिरा गांधी नहर के बारहमासी प्रवाह के कारण वर्षा जल संग्रहण कम हो रहा है। ठीक है, एक नहर बनाया गया है इंदिरा गांधी नहर, और उस नहर में सालों भर पानी रहता है, जिसके कारण से ये, आ, Tanka का जो व्यवस्था है ये कम देखने को मिल रहा है।
चलिए, आपको समझ में आ गया होगा कि यह Tanka का आकार कैसे होता है और यह कैसे काम करता है। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, उसको भी हम लोग बारी-बारी से देखेंगे। पहला है, मेघालय की राजधानी शिलोंग में छत वर्षा जल संग्रह, संग्रहण प्रचलित है और यह रोचक इसलिए है क्योंकि चेरापूंजी और मासिनराम, जहां विश्व की सबसे अधिक वर्षा वाली क्षेत्र है, वो शिलोंग से 55 किलोमीटर दूरी पर ही स्थित है। और यह शहर, जो शिलोंग शहर है, वो पीने के जल की कमी की गंभीर समस्या का सामना कर रहा है। शहर के लगभग हर घर में छत वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था है। घरेलू जल, जल आवश्यकता की कुल मांग के लगभग 15 से 25% हिस्से की पूर्ति छत जल संग्रहण से होती है। दूसरा तथ्य है, तमिलनाडु देश का एकमात्र राज्य है जहां पूरे राज्य में हर घर में छत वर्षा जल संग्रहण ढांचों का बनाना आवश्यक कर दिया गया है। फिर तीसरा तथ्य है, कर्नाटक के मैसूर जिले के गंडाथूर गांव में लगभग 200 घरों में छत वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था है। छत वर्षा जल संग्रहण हम समझ चुके हैं क्या है ना। आपको याद रखना है कि यह किन किन क्षेत्रों में यह तकनीक का उपयोग किया जा रहा है। अगला तकनीक हम लोग देखेंगे बाढ़ जल वाहिकाएं। पश्चिम बंगाल के बाढ़ क्षेत्र में सिंचाई के लिए बाढ़ जल वाहिकाएं बनाए जाते हैं। मतलब बाढ़ के पानी को पतला नहर के द्वारा खेतों तक पहुंचाया जाता है। तो आपको याद रखना है कि बाढ़ जल वाहिकाएं किस क्षेत्र में, तो पश्चिम बंगाल के बाढ़ मैदान में। अगला तकनीक है खादिन और जोहड़। ठीक, खादिन और जोहड़ शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों जैसे राजस्थान के जैसलमेर जिले और अन्य क्षेत्रों में खेतों के लिए वर्षा जल एकत्र करने के लिए गड्ढे बनाए जाते हैं। मतलब खेत के बगल में गड्ढे बनाए जाते हैं। यहाँ शुष्क से अभिप्राय है जहाँ वर्षा नहीं के बराबर होती है और इसका औसत वर्षा जीरो से 20 सेंटीमीटर केवल होती है। ठीक है, और अर्धशुष्क क्षेत्र से अभिप्राय है जहाँ बहुत ही कम वर्षा होती है और इसका औसत वर्षा वहाँ पर होता है 20 से 40 सेंटीमीटर। इस प्रकार से हम सारे वर्षा जल संग्रहण तकनीक को देख चुके हैं और ध्यान देने वाली बात यह है कि यह सभी आ, सभी तकनीक प्राचीन समय से ही चला आ रहा है और कम लागत एवं यह पारिस्थितिकी अनुकूल भी है। आगे हम एक सिंचाई प्रणाली को देखेंगे, बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली। तो मेघालय में नदियों व झरनों के जल को बांस द्वारा बने पाइप द्वारा एकत्र करने का 200 वर्ष पुरानी विधि प्रचलित है। ठीक है, मेघालय में लगभग 18 से 20 लीटर सिंचाई पानी बांस पाइप में आ जाता है। उसे सैकड़ों मीटर की दूरी तक ले जाया जाता है। अंत में पानी का बहाव 20 से 80 बूंद प्रति मिनट तक घटाकर पौधे पर छोड़ दिया जाता है। जैसे इस चित्र में दिखाया गया है कि कई सारे बांस को जोड़कर पानी को दूर तक पहुंचाया जा रहा है। आपको याद रखना है यह कि यह सिंचाई प्रणाली किस क्षेत्र में ज़्यादा उपयोग किया जाता है, तो मेघालय में। ठीक है, याद रखना है, इस तरह का सिंचाई प्रणाली मेघालय में है। तो इस प्रकार से हमारा यह अध्याय जल संसाधन समाप्त हो चुका है। जल संसाधन अध्याय में अगर किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम होता है तो आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स के माध्यम से आपको अपना प्रॉब्लम बताना है। उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको उपयोगी लगा होगा। तो आप इस वीडियो का आ, वीडियो लगातार देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।